माननी सदसगन कुरोना वैस्षिक महामारी की इस दौर में हो रहा संसत का ये संयुक्त सत्र बहुत मात्पून है नया वर्ष भी है नया दसक भी है और इसी साल हम आजादी के 75 वर्ष में भी प्रवेश करने वाले है आज संसत के आप सभी सदस्थ हर भारतवासी के इस संदेश और इस विश्वास के साथ यहां उपस्तित हैं कि चुनोती कितनी ही बड़ी क्यों न हो ना हम रुकेंगे और ना भारत रुकेंगे भारत जब जब एक चुठ हुआ है तब तब उसने असंभाव से लगने वाले लक्षियों को प्राप्त किया है ऐसी ही एक जुठता और पूज बापू के प्रणा ने हमें सैक्रों वर्सों की गुलामी से आजाद दिलाई थी इसी भावना को अविवक्त करते हुए राश्र प्रेम से ओत्प्रोथ कवी असम केशरी अंभिकागिरी रायचोधी ने कहा था ओम तत्सत भारत महात आइक चेतोनात एक ध्यानोत आइक साधोनात आइक आवे गोत आइक होईसा आइक होईसा अर्थात भारत की महानता परमसत्त है एक ही चेतना में एक ही द्यान में एक ही साधना में एक ही आवेग में एक हो जाओ एक हो जाओ आज हम भारतियों की यही एक जुटता यही साधना देश को अनेक आपदाओं से बाहर निकाल कर लाई है एक तरफ कुरोना जैसी बैस्विक महामारी, दूसरी तरफ अनेक राज्यों में बार, कभी अनेक राज्यों में भूकंप, तो कभी बड़े-बड़े साइकलोन टिड़ी दल के हमले से लेकर वर्ड फ्लू तक देशवासियों ने हर आपदा का डटकर सामना किया है इसी काल में सीमा पर भी अप्रत्यासित तनाव बढ़ा, इतनी आपदाओं से इतने मोर्चों पर देश का एक साथ लड़ा और हर कसोटी पर खरा उत्रा इस दोरान हम सब इस वासियों के अप्रतिम साहस, सैयम, अनुशाशन और सेवा भाव के भी साक्षी बने हैं महामारी के खिलाफ इस लड़ाई में हमने अनेक देशवासियों को आसमय खोया भी है हम सभी के प्रिये और पूरवर्ती, राष्टपती, प्रणम मुकर जी का निधन भी कोरोना काल में हुगा संसत के 6 सदस भी कोरोना की बज़े से आसमय हमें छोड़ कर चले गए मैं सभी के प्रती अपनी विनम्र सिर्धानजली अरपित करता हूँ हमारे सास्त्रों में कहा गया है कर्तम में दक्षणे हस्ते, जयो में सब आहिता अर्थात हमारे एक हाथ में कर्तब होता है तो दूसरे हाथ में सफलता होती है कुरोना महामारी के इस समय में जब दुनिया का प्रतेक ग्रक्ति हर देश इस से प्रभावित हुआ आज भारत एक नए सामर्थ के साथ दुनिया के सामने उभर कर आया है मुझे संतोस है कि मेरी सरकार के समय पर लिये गए सटीक फैसलों से लाखों देशवासियों का जीवन बचा है आज देश में कुरोना के नए मरीजों की संक्या भी तेजी से घट रही है और जो संक्रमन से ठीक हो चुके हैं उनकी संक्या भी बहुत अधिक है माननी सदस्वान जब हम बीते एक वर्ष को याद करते हैं तो हमें इस मरण होता है कि कैसे एक और नागरिकों के जीवन की रक्षा की चुनवती थी तो दूसरी तरफ अर्थ विवस्ता की चिंता भी करनी थी अर्थ विवस्ता को समालने के लिए रिकार्ड आर्थिक पैकेज की घोषना के साथ ही मेरी सरकार ने इस बात का भी ध्यान रखा कि किसी गरीब को भूखा न रहना पड़े प्रधान मंत्री गरीब कल्या रियोजना के माध्यम से आठ महीनों तक 80 करोड लोगों को 5 किलोग प्रती महा अतरिक्त अनाज निस्वल्क सुनिश्चित किया गया सरकार ने प्रवासी स्रमिकों, कामगारों और अपने घर से दूर रहने वाले लोगों की भी चिंता की वन नेशन, वन रासन कार्ट की सुविदा देने के साथ ही सरकार ने उन्हें निस्वल्क अनाज मोहिया कराया और उनके लिए स्रमिक इस्पेसल ट्रेने चलवाएं महामारी के कारण सहरों से वापस आये प्रवासीों को उनके ही गाओं में काम देने के लिए मेरी सरकार ने छे राज्यों में गरीब कल्यान रोजगार अवियान भी चलाया इस अवियान की बज़े से 50 करोड में डेज की बरावर रोजगार पैदा हुआ सरकार ने रेहडी पट्री वालों और ठेला रगाने वाले भाई बहनों के लिए विसेश्वनिधी योजना भी सुरू की इसके साथ ही करीब 31,000 करोड रुपए गरीब महिलाओं के जन धन खातों में सीधे ट्रांसफर भी किये गए इस दोरान देश बर में उजवला योजना की लाभार्थी गरीब महिलाओं को 14 करोड से अधिक मुफ्ट गैस सिलिंडर भी मुलिए अपने सभी निर्ड़यों में मेरी सरकार ने संगीय धाचे की सामुहिक सक्ती का अध्वती उदारण भी प्रस्तुत किया है केंद्र और राज सरकारों के बीश इस समन्वे ने लोकतंद्र को मजबूत बनाया है और संभिधान की प्रतस्था को ससक्त किया है माननी सदस्गर्ण आचार चानक ने कहा है त्रणम लगू त्रणा तूलम तूला दपी चायाच कहा वायुना किम नन नीतो असो माम्यम या चायस्थी अर्थात याचना करने वाले को घास के तिनके और रुई से भी हलका माना गया है रुई और तिनके को उड़ा ले जैने वेली हवा भी याचक को इसलिए अपने साथ उड़ा कर नहीं ले जाती कि कहीं वे हवा से भी कुछ मांग न ले इस प्रकार हर कोई याचक से बचता है इसका अविप्राई यह है कि यदि अपने महत्य को बढ़ाना है तो दूसरों पर निर्भरता को कम करते हुए आत्म निर्भर बनना होगा आजादी की लड़ाई के समय हमारे स्वतंद्रता से नानी जिस सशक्त और स्वतंद्र भारत का सपना देख रहे थे उस सपने को सच करने का आधार भी देश की आत्म निर्भरता से ही जुड़ा था कुरोना काल में बनी वैश्विक परिस्थितियों ने जब हर देश की प्रात्मिक्ता उसकी अपनी जरूरते थी हमें ये याद दिलाया है कि आत्म निर्भर भारत का निर्मार क्यों इतना मात्पूर है इस दोरान भारत ने बहुत ही कम समय में 2200 से अथिक प्रियोग शालाओं का नेटवर्क बना कर हजारों वेंटी लेटर्स का निर्मार करके PPE किट से लेकर टेस्ट किट बनाने तक में आत्म निर्भरता हासिल करके अपनी वैज्ञानिक शमता अपनी तक्नीकी छट दक्षता और अपने मजबूत स्टार्ट अप इको सिस्टम का भी परिचे दिया है हमारे लिए यह और भी गर्व की बात है कि आज भारत दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अवियान चला रहा है इस प्रोग्राम की दोनों वैक्सीन भारत में ही निर्मित हैं संकट के इस समय में भारत ने मानवता के प्रति अपने दायत्तु का निर्भेन करते हुए अनेक देशों को कोरोना वैक्सीन की लाकों खुराक उपलब्द कराई है भारत के इस कार्य की विश्व भर में हो रही प्रसंसा हमारी हजारों वर्ष पुरानी संस्कृति सर्वे संतु निरामया की भावना के साथ जग कल्यान की हमारी प्रार्थना हमारे प्रियासों को और उर्जा दे रही है माननी सदस्गण मेरी सरकार द्वारा स्वास्त के छेत्र में पिछले छे वर्षों में जो कार्य किये गए हैं उनका बहुत बड़ा लाब हमने इस कुरोना संकट के दोरान देखा है इन बर्षों में इलाज से जूरी बिवस्ताओं को आधनिक बनाने के साथ ही बीमारी से बचाओ पर भी उतना ही बल दिया गया है राश्च्रिय पोशन अवियान, फिट इंडिया अवियान, खेलो इंडिया अवियान, ऐसे अनेक कारक्रमों से स्वास्त को लेकर देश में नई सतरकता आई है आयरवेद और योग को बढ़ावा देने के मेरी सरकार के प्रियासों का लाब भी हमें देखने को मिला है मेरी सरकार के प्रियासों से आज देश की स्वास्त सेवाएं गरीबों को आसानी से उपलब्द हो रही है तथा वीमारियों पर होने वाला उनका खर्च कम हो रहा है आयुस्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग योजना के तहट देश में डेड़ करोड गरीबों को पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिला है इस से इन गरीबों को तीस अजार करोड रुपए से ज़्यादा खर्च होने से बचे हैं आज देश के 24,000 से ज़्यादा अस्पतालों में से किसी में भी आयुस्मान योजना का लाब लिया जा सकता है इसी तरह प्रधान मंत्री भारतिये जन आरोशदी योजना के तहट देश बर में बने साथ हजार केंद्रों से गरीबों को बहुत सस्ती दर पर दवाईयां मिल रही है इन केंद्रों में रोजाना लाखों मरीज दवाई खरीद रहे हैं कीमत कम होने की बज़े से मरीजों को सालाना लगबग 3,600 करोड रुपए की बचत हो रही है माननी सदस्टीग देश में स्वास्ट सेवाओं के बिस्तार के लिए अतियन तौश्यक है साल 2014 में देश में सिर्फ 387 मेडकल कॉलेज थे लेकिन आज देश में 566 मेडटकल कॉलेज है बीते छे बर्सों में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट चिकित्सा शिक्षा में पचास जार से ज़्यादा सीटों की ब्रद्धी हुई है प्रधान मंत्री स्वास्त सुरक्षा योजना के तहत सरकार ने 22 नए एम्स को भी मंजूरी दी है राश्टिय चिकित्सा आयोग के साथ ही चार स्वायत बोर्ड का गठन कर केंद सरकार ने चिकित्सा शिक्षा के छेतर में आयतियासिक सुधारों की निव रखी है इनी सुधारों के एक्रम में दसकों पुरानी Medical Council of India के स्थान पर National Medical Commission की स्थापना की गई है माननी सदस्क आत्मे निर्वर भारत अभियान केवल भारत में निर्मान तक ही सीमित नहीं है बलकि यह भारत के हर नागरिक का जीवन इस्तर उपर उठाने तथा देश का आत्म विश्वास बढ़ाने का भी अभियान है आत्मिनिर्बर भारत का हमारा लक्ष आत्मिनिर्बर किसी से और ससक्त होगा इसी सोच के साथ सरकार ने बीते 6 बरसों में बीज से लेकर बाजार तक हर विवस्ता में सकारात्मक परिवर्तन का प्रियास किया है ताकि भारती क्रसी आधुनिक भी बने और क्रसी का विस्तार भी हो इनी प्रियासों के क्रम में मेरी सरकार ने स्वामी नाथन आयोग की सिपार्सों को लागू करते हुए लागत से डेड़ गुना MSP देने का फैसला भी किया मेरी सरकार आज ना सिर्फ MSP पर रिकार्ड मातरा में खरीद कर रही है बल कि खरीद केंद्रों की संख्या को भी बढ़ा रही है आज क्रसी के लिए उपलब्द सिचाई के सादनों में भी व्यापक सुधार आ रहा है परड राप मोर क्राप के मंद्र पर चलते हुए सरकार पुरानी सिचाई परियोजनाओं को पूरा करने के साथ ही सिचाई के आधुनिक तरीके भी किसानों तक पहुचा रही है 2013-14 में जहां 42 लाख हेक्टेयर जमीन में ही माइक्रो इरिगेशन की सुधा थी वहीं आज 56 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा अत्रिक के जमीन को माइक्रो इरिगेशन से जोड़ा ज़ा चुका है मुझे खुशी है कि सरकार के इन प्रियासों को हमारे किसान अपने परिश्रम से और आगे बढ़ा रहे है आज देश में खाद्यान लब्दतार रिकार्ड इस्तर पर है बर्स 2008-09 में जहां देश में 234 मिलियन टन खाद्यान की पैदावार हुई थी वहीं साल 2019-2020 में देश की पैदावार बढ़कर 296 मिलियन टन तक पहुँच गया है इसी अबदी में सबजी और फलों का उतपादन भी 215 मिलियन टन से बढ़कर अब 320 मिलियन टन तक पहुँच गया है मैं इसके लिए देश के किसानों का अविनंदन करता हूँ माननी सदस्का समय की मांग है कि किसी छेतर में हमारे जो छोटे और सीमान्त किसान है जिनके पास सिर्फ एक या दो हेक्टेर जमीन होती है उन पर बिसेश ध्यान दिया जाए देश के सभी किसानों में से 80 प्रत्सत से ज़्यादा ये छोटे किसान ही है और इनकी संक्या 10 करोड से ज़्यादा है मेरी सरकार की प्राथमिक्ताओं में ये छोटे और सीमान्त किसान भी है ऐसे किसानों के छोटे छोटे खर्च में सहयोग करने के लिए पीम किसान सम्मान ने दी के जरिये उनके खातों में लगबग 1,13,000 करोड से अधिक रुपए सीधे ट्रांसपर किये जा चुके है प्रदानमंत्री फसल भीमा योजना का लाब भी देश के छोटे किसानों को हुआ है इस योजना के तहित पिछले 5 बरसों में किसानों को 17,000 करोड रुपए प्रीमियम के एवज में लगबग 90,000 करोड रुपए की रासी मावजे के तौर पर मिली है देश के छोटे किसानों को साथ जोड़कर 10,000 किसान उतपादक संगठनों यानि फार्मर, प्रोडूसर, और्गनाइजिसन्स को स्थापित करने का अवियान एक ऐसा ही प्रभावसाली कदम है इससे इन छोटे किसानों को सम्रद किसानों की तरह बहतर तकनीक, जादा रिण, पोस्ट हर्वेस्टिंग, प्रोसेसिंग, एवा मार्केटिंग की सुवधाएं और प्राक्रतिक आपदा के समय सुरक्षा मिलनी सुनिश्यत हुई है इससे किसानों को अपनी फसल की जादा कीमत और जादा बचत का विकल्क भी मिला है माननी सदसगन ब्यापक बिमर्ष के बाद संसत्ने साथ महिने पूर्व, तीन महत्पूर क्रिसी सुधार, क्रिसक उपाज ब्यपार और क्रिसक संवर्धन और सरली करण विदेयक, क्रिसी सशक्ती करण और संदरक्षन, कीमत आस्वासन और क्रिसी सेवा करार विदेयक और आवस्यक संसोधन विध्यक पारित किये हैं इन करसी सुधारों का सबसे बड़ा लाब भी दस करोड से अधिक छोटे किसानों को तुलंद मिलना सुरू हुआ छोटे किसानों को होने वाले इन लाबों को समझते हुए ही अनेक राजनेतिक दलों ने समय समय पर इन सुधारों को अपना भरपूर समर्थन दिया था देश में अलग-अलग फोरम पर देश के हर छेतर में दोस्त दसकों से जिन सुधारों की चर्चा चल रही थी और जो मांग हो रही थी वह सदन में चर्चा के दोरान भी परिलक्षित हुई वर्तमान में इन कानूनों का अमली करण देश की सर्वोच अदालत ने स्थगित किया हुआ है मेरी सरकार उच्छितम नियाले के निर्णय का पूरा सम्मान करते हुए उसका पालन करेगे लोकतंत्र और संबिधान की मरियादा को सर्वोपर रखने वाली मेरी सरकार इन कानूनों के संदर्व में पैदा किये गए भ्रहम को दूर करने का निरंतर प्रियास कर रही है मेरी सरकार ने लोकतंतर में अभिव्यक्ति की आजादी और शांती पूर्ण अंदलों का हमेशा सम्मान किया है लेकिन पिछले दिनों हुआ तिरंगे और गरतंतर दिवस जैसे पवित्र दिन का अपमान बहुत दुर्भाग पूर्ण है जो संबिधान हमें अभिव्यक्ति की आजादी का अधिकार देता है वही संबिधान हमें सिखाता है कि कानून और नियम का भी उतनी ही गंबीरता से पालन करना चाहिए मेरी सरकार ये एसपस्ट करना चाहती है कि तीन नए करशी कानून बनने से पहले पुरानी विवस्थाओं के तहत जो अधिकार थे तथा जो सुविधाएं थी उनमें कहीं कोई कमी नहीं की गई है बल्कि इन करसी सुधारों के जरिये सरकार ने किसानों को नई सुभधाएं उपलब्द कराने के साथ साथ नई अधिकार भी दिये हैं माननी सदस्टिकम क्रसी को और लाबकारी बनाने के लिए मेरी सरकार आधनिक क्रसी इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी विशेश दियान दे रही है इसके लिए एक लाग करोड रुपए के एगरी कल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की सुरुवात की गई है देश भर में शुरू की गई किसान रेल भारत के किसानों को नया बाजा रुप लब्द कराने में नया अध्याय लिख रही है यह किसान रेल एक तरह से चलता फिरता कोल्ड स्टोरेज है अब तक एक सौ से ज़्यादा किसान रेलें से लाई जा चुकी हैं जिनके माद्यम से 38,000 टन से ज़्यादा अनाज और फल सब्जियां एक छेतर से दूसरे छेतर तक किसानों द्वारा भेजी गए है किसानों की आए बढ़ाने के लिए मेरी सरकार ने पसुधन को आए के स्रोत के रूप में स्थापित करने पर भी बिसेश जोर दिया है इसी का प्रणाम है कि देश का पसुधन पिछले पांच बरसों में सालाना आठ दसमलो दो प्रिश्द की दर से बढ़ रहा है सरकार ने देरी छेतर में बुनियादी धाचे की स्थापना और निवेश को प्रोतसात करने के लिए 15,000 करोड रुपे के पसुपालन अवसं रचना विकास को उसकी स्थापना भी की है मेरी सरकार ने पसुपालन और मत्स पालन को भी करसी छेतर की तरह ही किसान क्रेडिट कार्ट की सुविदा दी है देश में प्रधान मंत्री मत्स संपदा योजना के मध्यम से मच्छवारों की आय को बढ़ाने के लिए भी काम हो रहा है इस छेतर में अगले पांच सालों में लगबख 20,000 करोड रुपए का निवेस करने की योजना है किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए मेरी सरकार अन्न दाता को उर्जा दाता बनाने का भी अवियान चला रही है प्रधान मंत्री कुशुम योजना के तहट किसानों को 20,000,000 सोलर पंप दिये जा रहे है सरकार द्वारा गन्ने के सीरे, मक्का, धान इत्याद से एतनौल के उत्वादन को भी बढ़ावा दिया जा रहा है पिछले 6 वर्षों में सरकार की सकारात्मक नीतियों के कारण एतनौल का उत्वादन 38 करोड लीटर से बढ़कर 190 करोड लीटर हुआ है यह उत्वादन इस वर्ष बढ़कर 320 करोड लीटर तक हो जाएगा ऐसी उम्मीद है एतनौल देश के किसानों की आय बढ़ाने का एक बड़ा जरिया बनकर उभर रहा है माननी सदस्पन पूज जबापू आत्म निर्भर आदर सी गाउं के निर्मान की इक्षा रखते थे इसी विचार को लेकर चल रही मेरी सरकार आज गाउं के बहु आयामी विकास के लिए लगातार काम कर रही है गाउं के लोगों का जीवन इस्तर सुद्रे यह मेरी सरकार की प्राथमिकता है इसका उत्तम उदारण 2014 से गरीब ग्रामीर परिवारों के लिए बनाये गए दो करोड घर है बर्स बर्स 2022 तक हर गरीब को पक्किछत देने के लिए प्रधान मंत्री आवास योजना की गती भी तेज की गई है मेरी सरकार द्वारा शुरू की गई स्वामित योजना से अब ग्रामीरों को उनकी संपती पर कानूनी हक मिल रहा है स्वामित के इस अधिकार से अब गाउं में भी संपत्यों पर बैक लो लेना हाउस लोन लेना आसान बनेगा और ग्रामीर छेत्रों में आर्थिक गत्विधियां तेज होगी इस योजना का भी विशेश लाव गाउं के छोटे उद्दमियों और कुटियूर उद्द्योगों से जुड़े लोगों तथा छोटे किसानों को होगा माननी सदस्गन बावाशायव अंबेटकर संविधान के मुख शिल्पी होने के साथ-साथ हमारे देश में वाटर पॉलिशी को दिशा दिखाने वाले भी थे 8 नवंबर 1945 को कटक में एक कान्फिरेंस के दौरान उन्होंने कहा था बावा साथ की प्रेणा को साथ लेकर मेरी सरकार जल जीवन मिशन की महत्वा कांची योजना पर काम कर रही है इसके तहत हर घर जल पहुचाने के साथ ही जल संरक्षन पर भी तेजगती से काम किया जा रहा है मुझे यह बताते हुए हर से किस अवियान के तैट अब तक 3 करोड परिवारों को पाइप बाटर सप्लाई से जोड़ा जा चुका है इस अभियान में अनसूचित जातियों वा जन जातियों के भाई बहनों तथा बंचित वर्गों के अन लोगों को प्रात्मेक्ता के आधार पर पानी का कनेक्शन दिया जा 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 रहा है माननी सदसगन हमारे गाओं को 21 सदी की जरूरतों और इंफ्रस्ट्रक्चर से जोड़ने के लिए मेरी सरकार ने ग्रामीर सडक नेटवर्क के विस्तार में भी सराहनी काम किया है प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना के अंतरगत देश के ग्रामीर चेत्रों में 6,42,000 किलो मीटर सडक का निर्मार पूरा कर लिया गया इस योजना के तीसरे चरण में ग्रामीर चेत्रों में बसावटों के साथ-साथ स्कूलों, बाजारों और अस्पतालों आधि से जोडने वाले 1,25,000 किलो मीटर रास्तों को भी अपग्रेट किया जाएगा गाउं में सडकों के साथ ही इंटरनेट की कनेक्टिविटी भी उतनी ही अहम है हर गाउं तक बिजली पहुँचाने के बाद मेरी सरकार देश के 6,00,000 से अधिक गाउं को आप्टिकल फाइबर से जोडने के लिए अभियान चला रही है माननी सदस्गण हमारी अर्थवेवस्ता की आधार भूत ताकत हमारे गाउं और छोटे सहरों में फैले हमारे लग उद्योग हमारे कुटीर उद्योग MSMEs है भारत को आत्मिनर्भर बनाने का बहुत बड़ा सामर्थ हमारे इन लग उद्योगों के ही पास है देश के कुल निरियात में इनकी भागीदारी लगबग पचास पितसत की है आत्मिनर्भर भारत के मिशन में MSMEs की भूमिका को बढ़ाने के लिए भी अनिक कदम उठाए गए MSMEs की परिवासा में बदला हो निवेश की सीमा बढ़ाना हो या फिर सरकारी खरीद में वरियता अब लग और कुटीर उद्योगों को विकास के लिए जरूरी प्रोत्सान मिला है तीन लाग करोड रुपए की इमर्जेंसी क्रेडिट गारंटी योजना मुश्किल में फसे MSMEs के लिए 20,000 करोड की विशेश योजना और फंड आफ फंड जैसे प्रियासों ने लाखों लग उद्यमियों को लाग पहुँचाया है जेम पोर्टल से देश के दूर दराजवाले छेत्रों के MSMEs को सरकारी खरीद में पारिदर्स्ता के साथ साथ अधिक भागीदारी भी मिल रही है मेरी सरकार की ये निरंतर कोशिस है कि उद्यम सीलता का लाप देश के हर वर्ग को मिले हुनर हाट और उस्ताद योजना के माध्यम से लाखों सिल्पकारों का कौशल विकास पी किया जा रहा है और उनको रोजगार के उसर दिये जा रहा है इन लाभार्थियों में आदे से अधिक महिला सिल्पकार है इहाट के माध्यम से इन सिल्प कारों को पूरी दुनिया के खरीदारों से जोड़ा जादा है आत्मिनिर्बर भारत में महिला उद्यमियों की विसेश भूमिका है मेरी सरकार ने महिलाओं को स्वरोजगार के नए अउसर देने के लिए कई कदम उठाए है मुद्रा योजना के तहट अब तक 25 करोड़ से ज़्यादा रिंड दिये जा चुके हैं जिसमें से लगबख 70 प्रिंड महिला उद्यमियों को मिले हैं दीन दयाल अंत्योदे योजना राश्ट्री ग्रामीन आजीव का मिसन के अंतरगत देश में आज 7 करोड़ से अधिक महिला उद्यमि करीब 66 लाख स्वयम सायता समुहूं से जुड़ी हुई हैं बैंकों के माध्यम से इन महिला समुहूं को पिछले 6 बरसों में 3 लाख 40 अजार करोड़ रुपए का रिंड दिया गया देश के ग्रामीर छेत्रों में कार्यरत महिलाओं के स्वास्त को ध्यान में रखते हुए सरकार एक रुपए में सुविधा सैनेटरी नैपकिन देने की योजना भी चला रही है सरकार गर्ववती मैलाओं के मुफ्त चेकप की मुहिम एवं राश्ट्रिय पोशन अभियान चलाकर उन्हें आर्थिक मदद देकर गर्ववती माताओं एवं शिश्मू के स्वास्त की रक्षा के लिए निरंतर प्रतनसील है इसी का पड़नाम है कि देश में मात्र मृत्यू दर 2014 में प्रती लाख 130 से कम होकर 113 तक आ गई है पांच वर्स से कम आयू के बच्चों की मृत्यू दर भी पहली बार घटकर 36 तक आ गई है जो वैस्विक दर 49 से कम है महिलाओं की समान भागीदारी को आवस्यक मानने वाली मेरी सरकार नए नए छेत्रों में बहनों बेटियों के लिए नए अवसर बना रही है भारती वायू सेना की फाइटर स्ट्रीम हो, मिलिटरी पुलिस में महिलाओं की न्यूकती हो या फिर अंडरग्राउंड माइन्स में तथा ओपन कास्ट माइन्स में महिलाओं को रात्री में कारी करने की अनुमती ये सभी नए पहली बार मेरी सरकार ने ही लिये हैं महिला सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए वन स्टॉप सेंटर अपराधियों का राश्ट्रिय डेटाबेस, इमर्जेंसी रिस्पॉंस सपोर्ट सिस्टम और देश भर में फास्ट्रेक कोर्ट पर तेजी से काम किया गया माननी सदस्गर्ण 21 सदी की वैस्विक आवस्कताओं और चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने राश्ट्रिय सिक्षा नीती की घोशना की है राश्ट्रिय सिक्षा नीती में पहली बार छात्रों को अपनी रुची के हिसाब से विसे पढ़ने की आजादी दी गई है किसी कोर्स के बीच में भी विसे और स्टीम बदलने का विकल्ब युवाओं को दिया गया है मेरी सरकार ने इविद्या के अंतरगत स्कूली सिक्षा के लिए दीख्षा आनलाइन पोर्टल को वन नेशन वन डिजिटल प्रेट फार्म के रूप में विक्षित किया है विद्यार्थियों के हितों के लिए संबेदन सील मेरी सरकार ने जे इए और नीट परिक्षाओं का भी सफल आयोईन कर उनका एक साल व्यर्थ होने से बचाया है माननी सदसिगण मेरी सरकार का मानना है कि सबसे ज़्यादा बंचित वर्गों की सामाजिक और आर्थिक विकास की यात्रा गुडवत्ता युक्त सिक्षा से आरम होती है सरकार की विभिन्न चात्रवति योजनाओं का लाव ऐसे ही 3.20,000,000 से ज़्यार्थियों को मिल रहा है इन में अनसूचित जाती, पिश्रा वर्ग, वनवासी एवं जन जाती वर्ग और अल्प संक्यक समुदाय के चात्र चात्राएं सामिल है सरकार का प्रियास है कि ज़्यादा से ज़्यादा पात्र और जरूरत बंद विद्यारतियों को चात्र ब्रतियों का लाब मिले इसके साथ ही अनसूचित जाती के विद्यारतियों को दी जाने वेली पोस्ट मेट्रिक चात्र ब्रति में केंद सरकार के हिस्से को भी बढ़ाया जा रहा है इसी प्रकार जन जाती है युवाओं की सिक्षा के लिए हर आदिवासी बहुल बलाक तक एक लब आवासी माडल स्कूल के विस्तार का काम भी किया जा रहा है अब तक इस प्रकार के साड़े 500 से ज़्यादा स्कूल स्विक्रत किये जा चुके हैं सिक्षा के साथ साथ नौकरी की प्रात्मेक्ताएं आसान करने और विवस्तित करने पर भी मेरी सरकार का जोर है ग्रूप C और ग्रूप D में इंटर्व्यू समाप्त करने से युवाओं को बहुत लाब हुआ है सरकार ने नेशनल रिकूर्टमेंट एजेंसी का गठन करके नौजवानों को न्यूक्ति के लिए कई अलग-अलग परिक्षाएं देने की परिशानी से मुक्त किया है माननी सदसगन मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र के साथ देश के हर छेत्र और हर वर के विकास को प्रात्मिक्ता दे रही है दिब्यांग जनों की मुश्किलों को कम करने के लिए देशबर में हजारों इमारतों को सार्वजनिक बसों और रेलवे को सुगम में बनाया गया है लगबक 700 वेबसाइटों को दिब्यांग जनों के अनकूल तयार किया गया है इसी तरह ट्रांसजेंडर विक्तियों को भी बेहतर सुवधाय और समान आवसर देने के लिए ट्रांसजेंडर परसंस प्रोटेक्शन अफ राइट्स एक्ट लागू किया गया है डी नोटिफाइड नूमैडिक एवं सेमी नूमैडिक कम्मूनिटीज यानि विमुक्त गूमन्तू और अर्द गूमन्तू समदाय यों के लिए भी विकास एवं कल्यान बोर्ड की स्थापना की गयी है विकास की दोड में पीछे रहे गए देश के 112 आकांची जिलों में मेरी सरकार प्रातमिक्ता के आधार पर विकास योजनाओं को लागू कर रही है इसका बहुत बड़ा लाव आदिवासी भाई बेहनों को हो रहा है आधिवासियों की आजी विका के प्रमुक साधन यानि बन उपज की मार्केटिंग और बन उपज आधारित छोटे उद्योगों की स्तापना का काम भी जारी है ऐसी कोशिसों से लगबग 600 करोड रुपए की अतरिक तरासी जन जाती परिवारों तक पहुँची है सरकार द्वारा 46 बन उपजों पर MSP 90 प्रिश्चत तक बढ़ाई गई है माननी सदस्गन आधुनिक टेक्नोलाजी का भारत में विकास और हर भारती की आधुनिक टेक्नोलाजी तक आसान पहुँच आत्मिनर भर बनते भारत की आहम पैचान है दोगज की दूरी की अनिवारता के बीच देश की संस्थाओं और नागरिकों ने डिजिटल इंडिया की ताकत से देश की रफ्तार को थमने नहीं दिया पिछले वर्स दिसंबर में UPI से चार लाग करोड रुपे से अधिक का डिजिटल पेमिन्ट हुआ है आज देश के 200 से ज़्यादा बैंक UPI विवस्ता से जुड़े हैं इसी तरह डिजिलाकर का 400 करोड से अधिक डिजिटल डाकुमेंट्स के लिए पेपरलेस प्लेटफार्म की तरह उप्योग किया जा रहा है उमंग एप पर भी देश के करोणों नागरिक 2000 से ज़्यादा सेवाओं का लाब ले रहे हैं देश में 3.5 लाग से अधिक कामन सर्विस सेंटर ग्रामीन छित्रों में लोगों को सरकारी सेवाओं से जोड़ रहे हैं इसी क्रम में इंडियन स्टैंप एक्ट में संसोधन करके अब देश में इस्टैंप की विवस्ता भी लागू कर दी गई है जनधन खातों आधार और मोबाइल की त्री सक्ती ने लोगों को उनका अधिकार सुनिश्चित किया है इस जैम त्री सक्ती की बज़े से एक लाख असी हजार करोर रुपए गलत हाथों में जाने से बच रहे हैं मेरी सरकारद्वारा रास्ट्रिय डिजिटल हेल्थ मिशन के जरिये चिकित्सा सेवाओं को डिजिटल बनाने की सुरुवाद भी की गई है इसके माध्यम से आने वाले समय में देश के नागरिक डिजिटल अपाइंट्मेंट डिजिटल रिपोर्ट के साथ सा डिजिटल हेल्थ रिकार्ड जैसी सुविदाओं का लाख भी उठा सकेंगे हमारा अपना नेविगेशन सेटलाइट सिस्टम नाविक भी आज भारत का गौरो बढ़ा रहा है इसका लाब अब हजारों मचवारे साथियों को मिल रहा है हाल हे में नेशनल एटोमिक क्लाक और भारती निदेशक द्रब्य प्रणाली के रूप में नए मानक भी राज़्ट को समर्पित किये गए है इन स्वदेशी समाधानों से भारत के प्रोड़क्ट्स को अंतर राश्ट्री मानकों के अनुरूप बनाने में मदद मिलेगी विधान परिशदों और संसत के दोनों सदनों का डिजिटली करण किया जा रहा है राज्य विधान सवाओं में नेशनल इविधान अप्लिकेशन यानि नेवा का कार्यानवयन विधाई और लोकतंत्रिक प्रक्रियाओं के संचालन में एक नए युग की शुरुवात करेगा माननी सदसकन हमारी संसत लोकतंत्र में देशवासियों की बढ़ती हुई भागेदारी और नए भारत की आकांचाओं की पूर्ती का एक महत्पूर माध्यम है पहले की सरकारों में तथा संसत के सदनों में ये बात उठती रही है कि संसत की यह इमारत हमारी बर्तमान आवस्कताओं को पूरा करने में अप्रियाप्त सिद्ध हो रही है संसत की नए इमारत को लेकर पहले की सरकारों ने भी प्रियास किये थे ये सुखत सयोग है कि आजादी के 75 बर्ष की तरफ बढ़ते हुए हमारे देश ने संसद की नई इमारत का निर्मान शुरू कर दिया नए संसद भवन के बनने से अपने संसदी दायतों को निभाने में हर सदस को अधिक सुविधा मिलेगी देश बासियों ने जिस तेजी से तक्नीक और बदलाव को आत्मसाद किया है वह इस बात का प्रमान है कि आज हर भारतिये देश को नई उचाई पर पहुंसते हुए देखने के लिए कितना आतुर है देश बासियों के आकांचाओं को दिहान में रखते हुए मेरी सरकार तेजी से निर्णे ले रही है और अर्थ विवस्ता से जुड़े हर सेक्टर में ऐसे सुधार कर रही है जिनकी प्रतिक्षा बरसों से थी फेसलेस टैक्स असेस्मेंट और अपील की सुधा देने के साथ ही मेरी सरकार ने देश में उद्यम सीलता को प्रोटसाहित करने के लिए कमपनी अदिनियम के अनेक प्रावधानों को गैर अपराधिक बना दिया है उद्योगों को जरूरी सुधाय मिल सकें इसके लिए अद्योगिक छेतरों का G.I.S. तकनीक पर आधारित डेटाबेस तैयार किया जाया रहा है इस डेटाबेस में देशबर की लगबग पांच लाख हेक्टेयर और द्योगिक भूमी से जुड़ी जानकारी उपलब्द है मुझे खुशी है संसत के दोनों सदनों ने स्रम एव जैते की भावना पर चलते हुए स्रमकों के जीवन में बदलाव लाने वाला निर्ने लिया है 29 केंद्रिये स्रम कानूनों को कम करके चार लेवर कोट बनाए गए है इन स्रम सुधारों में राज्यों ने भी अगवाई की है इन सुधारों से स्रम कल्यान का दाइरा बढ़ेगा स्रमकों को निश्चित समय पर मज़दूरी मिल पाएगी और रोजगार के जादा आउसर तयार होंगे नए लेवर कोट हमारी महिला स्रमकों की अधिक और सम्मान जनक भागी दारी भी सुनिश्चित करते हैं उद्योगों के लिए स्रम के साथ साथ आसान पूजी भी बहुत आवस्यक है इसके लिए देश के बैंकिंग सिस्टम को ससक्त किया जगा है देश में बड़े और 37 साली बैंकों के निर्मार के लिए छोटे बैंकों का आपस में बिले भी इसी दिशा में उठाया गया कदम है मैनुफेक्टरिंग से जुड़े दस सेक्टर्स के लिए पहली बार देश में लगबग डेड़ लाग करोड रुपए की प्रोडक्शन लिंक्ट इंसेंटिव स्कीम लागू की गई है इसका लाब इलेक्ट्रोनिक सेथ अनेक दूसरे सामान की मैनुफेक्टरिंग में दिखने भी लगा है देश और विदेश की अनेक बड़ी कमपणियों ने भारत में नियोजनाओं के तहत काम सुरू कर दिया मेरी सरकार भारत में बने सामान के उपयोग के लिए जन भागीदारी को प्रोचसाइद कर रही है आज वोकल फार लोकल देश में जन अन्दोलन का रूप ले चुका है भारत में बने सामान के प्रति भावनात्मक लगाओं के साथ ही गुरवत्ता में भी स्रेष्ट हूँ इस दिसा में काम किया जा रहा देश में इस आप डूइंग बिजनेस में सुधार के लिए भी निरंतर कदम उठाय जा रहा है इसके लिए राज्यों के वीच स्वस्त प्रतिस्वर्धा को प्रोथसायत किया जा रहा है यह बड़े हर्स की बात है कि रैंकिंग में सुधार की गंभीरता को राज्य भी समझ रहे हैं और इसमें बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं कोरोना के इसकाल में प्रतेक भारती का जीवन बचाने के प्रयासों के बीच अर्थ विवस्ता को जो हानी हुई थी उससे भी अब देश उबरने लगा है यह आज अनेक इंडिकेटर्स के माध्यम से इसपस्ट हो रहा है इस मुश्किल समय में भी भारत दुनिया के निवेशकों के लिए आकर्सक इस्थान बनकर उभरा है अप्रेल से अगस्त दोहजार बीस के बीच लगबख 36 अरब डालर का रिकार्ड प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भारत में हुआ है माननी सदसिगण मेरी सरकार मानती है कि देश में आधनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मान नए और आत्म निर्वेश भारत के लिए मजबूत निव का काम करेगा कोरोना काल में भी इंफ्रास्ट्रक्चर के अनेक बड़े प्रोजेक्ट्स पर तेजी से काम करन होना और उनको पूरा करना हमारी प्रतिबद्धता को दर्साता है चिन्नई से पोर्ट ब्लेयर तक सब्मरीन ऑप्टिकल फाइवर केबल हो अटल टरनल हो या फिर चार धाम सड़क परियोजना हमारा देश विकास के कार्यों को आगे बढ़ाता रहा कुछ दिन पहले ही पूरवी और पस्चमी डेडिकेटिड फ्रेट कोरिडोर के सेक्षंस देश को समर्पित किये गए ये फ्रेट कोरिडोर पूर्वी भारत में और द्योगी करण को पूत्सान देने के साथ ही रेल यात्रा में होने वाली अनावस्यक देरी को भी कम करेंगे देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को आधनिक रूप देने के लिए मेरी सरकार 110 लाख करोड रुपए से अधिक की नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन पर भी काम कर रही है साथ ही भारत-माला परियोजना के पहले चरण में छे नए इक्स्प्रेस वे और 18 नए एक्सिस कंट्रोल्ड कोरीडोर्स का निर्मार चल रहा है गुजरात के हजीरा और घोगा के बीच शुरू की गई रोपैक्स फेरी सेवा हो या फिर केवडिया और सावरमती रिवर्फरंट के बीच सी प्लेन सेवा ये भारत में वार्टर ट्रांस्पोर्ट को नया आयाम दे रहे है दुनिया की सबसे उंची सरदार पटेल की प्रतिमा का गवरो अपने साथ रखने वाले केवडिया से अब देश के अनेक सहरों से सीधे ट्रेने भी चलने लगी माननी सदस्गन देश को गैस बेस्ट एकॉनमी बनाने के लिए गैस कनेक्टिवीटी पर भी तेज गती से काम किया जा रहा है कुछ दिनों पहले ही कोची मेंगलोर गैस पाइपलाइन का लोकारपन किया गया है डोभी दुरगापूर गैस पाइपलाइन का निर्मान उर्जा गंगा का प्रवाह बढ़ा रहा है यह पाइपलाइन पस्चिम बंगाल तक जाएगी और पूरी भारत के विभिन उद्योगों विसेश कर खातकारखानों को गैस उपलब्द कराएगी इसी तरह तमिल नाडू के खातकारखाने और अन और द्योगे की काईयों को गैस पाइपलाइन से जोड़ने के लिए तूती कोरन रामनाद पूरम गैस पाइपलाइन पर तीब्र गती से कार चल रहा है माननी सदसकन मेरी सरकार देश में सहरी करण के विकास को एक आवसर के रूप पे देखती है इसलिए सहरी इंफ्रास्ट्रक्टर का व्यापक निवेस किया जा रहा है सहरों में गरीबों के लिए स्वेकरत एक करोड से अधिक घरों में से करीब 40 लाग का नर्मान पूरा हो चुका है कुछ दिन पहले देश के 6 सहरों में आधुनिक टेक्नोलाजी आरहाज घर बनाने का काम भी सुरू किया गया है सहरों में काम करने वाले स्रमकों को बहतर आवास मिल सके इसके लिए उचित किराये वाली योजना भी सुरू की गई है सहरों में कनेक्टिविटी से जोड़ा इंफ्रस्ट्रक्चर भी सरकार की प्राथमिकता है आज देश के 27 सहरों में मेट्रो सेवा के विस्तार के लिए काम चल रहा है कुछ दिन पहले ही दिल्ली मेट्रो के एक रूट पर ड्राइवर लेस मेट्रो का परिचालन भी किया गया सहरों में रीजनल रैपिट ट्रांजिट सिस्टम्स के निर्मार से भी पब्लिक ट्रांस्पोर्ट को बेहतर बनाया जा रहा है कामन मोबिलिटी कार्ड के देश बर्मे हो रहे विस्तार से देश के सहरों में यात्रा और आसान होगी माननी सदसकन मेरी सरकार पूर्वी भारत के संपूर्ण और संतुलित विकास के लिए पूरी तरह से प्रतिवद्ध है पूर्वोत्तर की भोगोलिक्स, सांस्कृतिक, भाषाई विसेश्ताओं और सामाजिक पहचान को सुरक्षित रखते हुए तेज विकास की नीती पर काम किया जा रहा है ब्रह्मपुत्र नदी असम सहित उत्तरपूर्वी राजियों की जीवोंधारा है इसी जीवन धारा को आर्थिक गद्विद्यों का आधार बनाकर विभिन राष्ट्री जलमार्गों के आरंब के लिए काम हो रहा है इसका लाब पूर्वोत्तर के किसानों, युवाओं और उद्यम्यों को सभी को मिलेगा आर्थ ब्रह्मपुत्र प्रोग्राम से इंटीग्रेटड नेशनल वाटर वेज का विकास कर ब्रह्मपुत्र और बराक नर्दी को विकास की धारा बनाने का प्रियास जारी है मेरी सरकार ने पूर्वोत्तर में इस्थाई सांती के लिए संबेदन सीलता और सहभागिता की जिस नीती के साथ काम किया उसका लाब आज साफ दिख रहा है आज पूर्वोत्तर में उग्रवात समापती की ओर है और हिंसा की घटनाओं में बड़ी कमी आई है हिंसा के रास्ते पर भटके युवा अब विकास और राष्ट निर्मार की मुक्धारा में लोट रहे हैं बुरू स्रानार्थियों के पुनरवास को सांती और स्रौहर्थ के साथ पूरा किया जा रहा है इसी प्रकार आइतिहासिक बोडो सांती समझोता भी हुआ है जिसे सफलता पूर्वक लागू किया गया है समझोता होने के बाद इस बार बोडो टेरिटोरियल काउंसिल के चुनाव भी सफलता के साथ पूरे हुए है माननी सदस्गंग मेरी सरकार देश की एकता और खंडता को चुनोती देने वाली ताक्तों से निपटने के लिए हर इस्तर पर प्रयासरत है एक तरफ जहां हिंसा प्रभावित छेत्रों में विकास को बढ़ावा दिया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ हिंसा पहलाने वाली ताक्तों पर भी कड़ाई बरती जा रही है इसी का परणाम है कि नकसली हिंसा की घटनाओं में बड़ी कमी आई है और नकसल प्रभावित छेत्र का दारा सिमट रहा है मेरी सरकार की विकास नीती को जम्मू कस्मीर के लोगों ने भी भरपूर समर्थन दिया है कुछ सब्ताह पहले ही आजादी के बाद पहली बार जम्मू कस्मीर में जिला परिशत के चुनाव सफलता के साथ संपन हो बड़ी संख्या में मतदाताओं की भागीदारी ने दर्साया है कि जम्मू कस्मीर नए लोग तांत्रिक भविस्ति की तरफ तेजी से आगे बढ़ चला है प्रदेश के लोगों को नए अधिकार मिलने से उनका ससक्ती करण हुआ है आयुश्मान भारत सेहत योजना लागू होने के बाद जम्मू कस्मीर की हर परिवार को पांच लाग रुपए तक के मुफ्ति लाज का लाप मिलना तै हुआ है जम्मू में सेंट्रल एड्मिनस्टेटिव टिबूनल की एक बेंच भी इस्थापित की गई है केंदर सासित प्रदेश बनने के बाद कुछ महीने पहले लद्दाख स्वायत परवतिय विकास परसत के चुनाओं की प्रक्रिया भी सफलता पूर्वक संपन हुई है अब लद्दाख के लोग स्वयम अपने प्रदेश के विकास से जुड़े निरने और तेजी से ले रहे हैं माननी सदस्गन इस कुरोना काल में हम जब देश के भीतर आपदाओं से निपट रहे थे तब हमारी सीमा पर भी देश के सामर्थ को चुनोती देने के प्रयास किये गए LAC पर दूपक्षी सम्मंधों और समझताओं को दर किनार करते हुए सांती भंग करने की कोशिस की गई लेकिन हमारे सुरक्षावलों ने ना केवल पूरी सजगता, शक्ती और हौसले के साथ इन शड़ियंत्रों का मूत और जवाब दिया वल कि सीमा पर यथा इस्तिती बदलने के सभी प्रयासों को भी नाकाम किया हमारे जाबाजों ने जिस सैयम, शवर और पराक्रम का परिशे दिया उसकी जितनी भी सराने की जाये कम है जून 2020 में हमारे 20 जवानों ने मात्रभूमी की रक्षा के लिए गलवान खाटी में अपना सर्वोच बलिदान भी दिया, हर देशबासी इन सहीदों का कर्तक गह है मेरी सरकार देश के हितों की रक्षा के लिए पूरी तरह कटिवद्ध और सतर्क भी है एलेसी पर भारत की संप्रभूता की रक्षा के लिए अत्रिक्त सैनवलों की तैनाती भी की गई है माननी सदस्गाँ हमारे स्वाधिनता संग्राम के दोरान देश वक्ती की अमर गीतों की रचना करने वाले मलेयालम के स्रेष्ट कवी वल्ल थोलने कहा है भारतम अइना पेरुकेट टाल अभिमाना पूरिदम आगनम अंतरंगम अर्थाद जब भी आप भारत का नाम सुने आपका हर्दय गर्व से भर जाना चाहिए मेरी सरकार भविस्थ के भारत की व्यापक भूमिका को देखते हुए अपनी सेन तैयारियों को सशक्त करने में जूटी है आज अनेक आजनेक साजो सामान भारत की सेन छमता का हिस्सा बन रहे है रक्षा छेत्र में आत्म नर्भरता पर भी सरकार का जूर है कुछ दिन पहले ही सरकार ने H.A.L. को 83 स्वदेशी लड़ाकू विमान तेजस के नर्मान का आर्डर दिया है इस पर 48,000 करोड रुपे खर्च होंगे सरकार द्वारा मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए रक्षा से जुड़े एक सो से अधिक सामानों के आयात पर रोक लगा दी गई है इसी तरह सुपरसोनिक टार्पीडो, क्विक रियक्शन मिसाइल, टैंक और स्वदेशी राइपलों से अनेक अतियादुनिक हत्यार देश में ही बन रहे हैं आज भारत रक्षा सामान के निर्यात के छेत में भी तेजी से अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहा है माननी सदस्कम, इंडियन नेशनल स्पेस प्रमोशन एंड अथराइजेशन सेंटर अर्थात इन स्पेस का गठन स्पेस सेक्टर में बड़े सुधारों को गती देगा आज हमें गर्व है कि इसरो के वज्यानिक चंद्रयान 3 गगणियान और स्माल सेटिलाइट लांच वेहिकल जैसे महत्पूर्ण अभियानों पर काम कर रहे है परिमान उर्जा में भी देश तेजी से आत्म निर्भरता की तरफ बढ़ रहा है कुछ महीने पहले काकरा पार में देश के पहले स्वदेशी प्रिसराइज्ट हैवी वाटर रियक्टर का सफल प्रिक्षन किया गया है माननी सदस्गण विकास के साथ ही परियावरन सुरक्षावी मेरी सरकार की सर्वोच प्राथिमिक्ताओं में से एक है इसी संकल्प को लेकर भारत GDP की Emissions Intensity को बर्स 2005 की तुलना में 2030 तक 33-35 तक कम करने के लक्ष पर काम कर रहा है पेरिश समझोते को लागू करने में भारत दुनिया के अगरणी देशों में सामिल है हाल ही में कच्छ के रेगिस्तान में दुनिया का सबसे बड़ा Hybrid Renewable Energy पार्क बनाने का काम शुरू हूँ है पिछले छे बरसों में भारत की नवी करनी ऊर्जा चमता में धाई गुना बिद्धी हुई है जबकि सोर ऊर्जा चमता तेरा गुना बढ़ी है आज देश में खुल उर्जा उत्पादन चमता का लगबग एक चोथ्याई हिस्सा नवी करनी स्रोतों पर आधारित है माननी सदस्कन भारत अपनी वैस्विक जिम्यदारियों को इस कोरोना काल में भी जिस गंबीरता से निबा रहा है उसे आज दुनिया देख रही है बसुदहिब कोटमबकम की भावना को चलतार्थ करते हुए भारत ने देश की घरेलू जरूरतों को पूरा करने के साथ ही 150 से अधिक देशों को जरूरी दवाईयों की आपूरती की भारत वैस्विक इस्तर पर वैक्सीन की उपलबदता को सुनिश्चत करवाने के लिए पृतिवद्ध है यह देश का गौरो बढ़ाने वाली बात है कि बंदे भारत मिशन जो दुनिया में इस प्रकार का सबसे बड़ा अभियान है उसकी सरहना हो रही है भारत ने दुनिया के सभी हिस्सों से लगबग पचास लाग भारतियों को स्वदेश बापस लाने के साथ ही एक लाग से अधिक विदेशी नागरिकों को भी उनके अपने देशों तक पहुँचाया कोविड-19 की बाधाओं के बाबजूत भारत ने सभी साथी देशों से अपने संपरकों और संबंदों को और मजबूत बनाया है इस दोरान बड़ी संख्या में सिखर संवेलन, बहुपक्ची कारिकम और आधिकारिक बैट्रकों के जरिये अंतरराश्टी सयोग को भारत ने आगे पढ़ाया है भारत ने एतियासिक वैस्विक समर्थन हासिल करके इस वर्स आठवी बार एक आस्थाई सदस के रूप में सुरक्षा परिशद में प्रवेश्पी किया भारत ने 2021 के लिए ब्रिक्ष में अध्यक्षपद भी ग्रहन किया है मानने सदसगंग आज जब भारत दुनिया में अपनी नई पहचान के साथ आगे बढ़ने के लिए ततपर है तो हमें भी उतने ही बड़े संखल्पों को सिद्ध करना होगा 2021 का ये वर्स हमारे लिए इसलिए भी आहम है देश ने कुछ दिन पहले तेश जन्मिरी को नेता जी सुभाश रंद भोश के जन्म दिवस को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया ये बर्स नेता जी की 125 जन्म जहनती का बर्स भी है नेता जी की जहनती को बड़े पैमाने पर मनाने के लिए मेरी सरकार ने एक उच्छ स्तरी समिति का गठन किया है हम सब के पूज गुरु तेक बाहदुर का 400 हम प्रकास पर्व भी हम पूरी सुर्द्धा के साथ मनाएंगे इन समारोहूं के साथ ही देश की स्वतन्तता के 75 वर्स के उपलक्ष में अमरत महुत्सो का सुभारम भी इसी वर्स हो जाएगा माननी सदसिगन विगत वर्स में सामुहिक्ता की जिस शक्ती का हमने साक्षात कार किया है उसी शक्ती से हमें नए लक्षों को प्राप्त करना है पिछले कुछ वर्सों में देश ने अनेक ऐसे कामकर दिखाए हैं जिनको कभी बहुत कठिन माना जाता था आठकिल 370 के प्रावधानों के हटने के बाद चम्मु कस्मीर के लोगों को नए अधिकार मिले हैं नागरिक्ता संसोधन कानून संसद्वारा पास किया जा चुका है चीफ आप डिफेंस स्टाप के पद का लाब देश को मिलना सुरू हो चुका है ससस्र सेनाओं में महिलाओं की भागीदारी बढ़ रही है उचितम न्याले के फैसले के उपरांद भव्यराम मंदर का निर्मान सुरू हो चुका है इज आफ डूइंग बिजनिस की रैंकिंग में भारत ने रिकार्ट सुधार किया है अब कंप्लाइंस से जुड़ी बाधाओं को दूर करने पर विसेश बल दिया ज़रा है बर्ड टूरिजम इंडेक्स की रैंकिंग में भारत 65 से 34 में रैंकिंग पर आ गया है जिस डीवीटी को नजर अंदाज किया जा रहा था उसी की मदद से पिछले 6 साल में 13 लाग करोड रुपए से अधिक धनरासी लावारतियों को ट्रांसफर की गई है कभी हमारे यहां सिर्फ दो मुवाइल फेक्रियां थी आज भारत दुन्या का दूसरा सबसे बड़ा मुवाइल निर्माता देश है आज मध्यम बरके लाखों लोगों को Real Estate Regulation and Development Act के तहत Real Estate Regulatory Authority यानि रेरा कहलाब मिल रहा है इस दोरान सिर्फ नए कानून ही नहीं बने बलकि 1500 से अधिक पुराने और आप रासांगे कानूनों को समाप्त किया जा चुका है माननी सदसगन ऐसे अनेक निर्णे हैं जो लगबग हर छेतर में लिये गए है मेरी सरकार ने दिखाया है कि नियत साफ हो इरादे बुलंद हो तो बदला लाया जा सकता है इन बरसों में मेरी सरकार ने जितने लोगों के जीवन को छुआ है वह अभूत पूर्व है हर गरीब का घर रौशन हो इसके लिए धाई करोड से अधिक बिजली कनेक्शन निस्सुल्क दिये गए गरीब और मध्यम बर का बिजली बिल कम हो इसके लिए 36 करोड से ज्यादा सस्ते LED बल्ब बित्रित किये गया दुरघटना की इस्तिती में गरीब परिवार को दरदर न भटकना पड़े इसके लिए सिर्फ एक रुपया महिना के प्रीमियम पर 21 करोड से अधिक गरीबों को प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना से जोड़ा गया गरीब की म्रत्यू के बाद उसके परिवार के पास एक संबल रहे इसलिए सिर्फ नब्बे पैसा प्रति दिन के प्रीमियम पर लगबख साड़े नो करोड लोगों को प्रधानमंत्री जीवन ज्योती बीमा योजना से जोड़ा गया गरीब का सिशू किसी गंबीर बीमारी से ग्रसित ना हो इसलिए मेरी सरकार ने ना सिर्फ टीकों की संख्या बढ़ाई बलकि टीका करन अवियान को देश के उन आदिवासी इलाकों में भी ले गई जो अब तक अच्छूते थे मिसन इंद्र धनुस के तहट साड़े तीन करोड से अधिक बच्चों का टीका करन किया गया गरीब के हका रासन कोई दूसरा ना छीन ले इसके लिए सत प्रिच्छत रासन कार्ड को डिजिटल किया जा चुका है नब्य प्रिच्छत रासन कार्डों को आधार से जोड़ा जा चुका है रसोई के दूएं से गरीब बहन बेटी की सेहत ना खराब हो इसके लिए ओज्वला योजना के तहट आट करोड से जादा मुफ्त कनेक्शन दिये गए गरीब बहन बेटी की गरीबां बढ़े उनकी परिशानी कम हो इसके लिए स्वक्ष भारत मिशन के तहट दस करोड से जादा सोचाले बनाए गए घर में काम करने वाले भाई बहन गारी चलाने वाले जूता सिलने वाले कपड़ा प्रस करने वाले खेतियर मज़दूर ऐसे गरीब साथियों को भी पेंशन मिले इसके लिए प्रधान मत्री इस्रम योगी मान धन योजना चलाएगे गरीब को बैंकिंग गवस्ता का लाब मिले इसके लिए एक तालिस करोड से अधिक गरीबों के जन धन खाते खोले गए इन में से आधे से अधिक खाते हमारी गरीब बहनों और बेटियों के हैं माननी सदस्गन ये सिर्फ आंक्रे नहीं है इन में से हर आंक्रा अपने आप में एक जीवन गाथा है इस संसत के अनेक सदस्यों ने अपने जीवन का बहुत लंबा समय इनी परसितियों में गुजारा है हमारे जिस कार से गरीब भाई बहनों की चिंता उनका दुख और तकलीफ कम हो सके उन्हें अधिक से अधिक मूल भूद सुविधाओं के साथ जोड़ कर शशक्ती करन और आत्म सम्मान के पत पर आगे बढ़ाया जा सके ऐसा प्रतेक कार इस संसद में हमारी उपस्तिती को सार्थक बनाएगा मुझे गर्व है कि मेरी सरकार पूरी निस्ठा और इमानदार नियत के साथ पिछले छे बरसों से इस दिशा में नरंतर काम कर रही है फैसले ले रही है तथा उन्हें लागू कर रही है मननी सदस्गा वीरता अध्यात्म और प्रितिभाओं की भूमी पश्यम बंगाल के सपूत गुर्देव रविंदरनाथ टैगोर के बड़े भाई जयोतिर इंदरनाथ टैगोर ने देश प्रेम से भरे एक उजस्वी गीत की रशना की थी उन्होंने रिखा था चौले चौले सौबे भारोत संतान मात्र भूमी कौरे आवाहन बीरो दौरपे पौरुस गौरबे सादरे साद सावे देशेर कल्यान अर्थात मात्र भूमी आवाहन कर रही है कि भारत की संतानों सभी मिल जुल कर चलते रहो वीरता के स्वाविमान तथा पौरुष के गर्व के साथ तुम सभी देश के कल्यान की निरंतर कामना करते रहो आईए हम सम मिलकर आगे बढ़ें सभी देशवासी मिलकर आगे बढ़ें अपना कर्तब निभाएं और राश्र निर्मान में अपना योगदान दें आईए भारत को आत्म निर्भर बनाएं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना आएं जैहिंद